राधे कृष्णा। आरपीएससी हिंदी से तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों का इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। सेकंड ग्रेड में आपके जो हिंदी का अभी नया सिलेबस आया है, उसमें फेरबदल हुआ है, परिवर्तन हुआ है। उसमें कुछ नए टॉपिक जोड़े गए हैं, जिसमें कुछ कहानियाँ जोड़ी गई है, कुछ नाटक जोड़े गए हैं। उन्हीं नई चीज़ों को पढ़ाने के लिए हमने सबसे पहला टॉपिक लिया है, हेतु भारद्वाज की कहानी पटाक्षेप नहीं होगा। यदि आप मुझे पहली बार सुन रहे हैं तो मैं Kavita Totla, lecturer in Hindi, government of Rajasthan. मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हिंदी साहित्य का इतिहास करवा दिया गया है, काव्यशास्त्र करवा दिया गया है और इन सभी की जो जो मैंने यहाँ पढ़ाया है वो मेरी पूरी चैनल की जो प्लेलिस्ट है उसमें छियालीस भाग में हिंदी साहित्य का इतिहास है और काव्यशास्त्र है। ये सारा का सारा मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ फॉर्म में पोस्ट कर दिया। आप वहाँ से इसकी प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं या फिर अपने हाथों से लिख सकते हैं। और वो नोट्स हैं जो कि हैंड रिटन नोट्स हैं, बहुत ही ऑथेंटिक है, एक भी प्रश्न उन नोट्स से बाहर नहीं होगा। और टेलीग्राम चैनल का नाम है हिंदी के रंग कविता तोतला के संग। वहाँ पर करीबन तीन हज़ार विद्यार्थी जुड़े हैं, तीन हज़ार से ज़्यादा, और उन्होंने लाभ उठाया है इन नोट्स का, प्रिंट आउट निकाल के जैसे भी। और निःशुल्क है, कोई भी पैसा नहीं है, कोई भी चार्ज नहीं है, ना यहाँ पढ़ने का कोई चार्ज है, ना वहाँ से इन नोट्स को प्राप्त करने का कोई चार्ज है। तो आज हम सेकंड ग्रेड के नए पाठ्यक्रम में जो टॉपिक ऐड हुआ है उसकी पहली शुरुआत कर रहे हैं, हेतु भारद्वाज की कहानी पटाक्षेप नहीं होगा से। ठीक है, तो ये आपके सेकंड ग्रेड का टॉपिक है। देखिए इस कहानी को पढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले हम राइटर के बारे में जान लेते हैं कि ये जो हेतु भारद्वाज है इनके बारे में हम पता कर लेते हैं कि ये इनके बारे में क्या है क्या नहीं है। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे हेतु भारद्वाज, ठीक है, हेतुलाल भारद्वाज, ये होतीलाल नहीं है, ये हेतुलाल है। लेखक परिचय, पंद्रह एक उन्नीस सौ सैंतीस को उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर के रामनेर में जन्मे भारद्वाज ने, यानी इनका जन्म उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में के रामनेर में हुआ था। इन्होंने 1960 में राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर से हिंदी साहित्य में एमए किया। इन्होंने उन्नीस सौ इक्यासी में राजस्थान विश्वविद्यालय से हिंदी साहित्य में पीएचडी की उपाधि प्राप्त की है। वह प्रधानाचार्य सरकारी कॉलेज नीम का थाना जिला सीकर राजस्थान के रूप में सेवानिवृत्त हुए और अब अपना समय स्वतंत्र लेखन में बिताते हैं।
हेतु भारद्वाज जो है ये एक भारतीय हिंदी कथा लेखक है। भारद्वाज भाषा की समकालीन शैली में लिखते हैं। यदि अगर हम देखें कि किस शैली में लिखते हैं, समकालीन शैली में। और अब तक 20 से अधिक उपन्यास और लघु कथा संग्रह प्रकाशित कर चुके हैं। भारद्वाज को 1980 में और उसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में राजस्थान साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यानी इनको दो बार राजस्थान साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है, एक बार तो 80 में और दूसरा तिरानवे में। उनके कुछ कार्यों में तीन कामरों का मकान, यानी तीन कमरों का मकान, प्रमुख साहब आ रहे हैं छुपाने को छुपा जाटा, बनती बिगड़ती लेकरन, तीर्थ यात्रा आदि सभी चीज़ें शामिल है शामिल है। मुझे लग रहा है कि यहाँ कुछ ना कुछ छोटी मोटी मिस्टेक्स हैं प्रिंट में, अगर आपको भी लगता है तो उसे आप करेक्शन कर लीजिएगा। अब हम शुरू करते हैं हमारी कहानी, जो कि हेतु भारद्वाज की है, पटाक्षेप नहीं होगा, और सेकंड ग्रेड में एक नया, जो नया टॉपिक हिंदी में ऐड किया गया उसके अंदर पटाक्षेप नहीं होगा, कहानी देश की आज़ादी से शुरू होती है। तो सबसे पहला पॉइंट, और आप लिखते जाइएगा साथ में शॉर्ट नोट्स। पहला प्रश्न यह लिख लीजिए कि यह कहानी जो है ये कहाँ से शुरू होती है, तो आज़ादी से शुरू होती है, जिसमें देश के साथ ही रामनेर गांव की आज़ादी की बात से कथाकार पूरे माहौल की रचना करता है। किस गांव की बात की है वो भी लिख लो, रामनेर गांव की। गांव का ठाकुर पहले की तरह ही मुखिया बना हुआ है। इस मुखिया के ब्राह्मण पूज्य सहयोगी हैं। इसके अलावा शेष निर्धन वंचित जातियों के लोग इनके शोषण के लिए अभिशप्त से लगते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि इस कहानी में कोई पात्र नहीं है, यानी कि ये जो कहानी है पटाक्षेप नहीं होगा, इसकी सबसे बड़ी बात क्या है कि इस कहानी में कोई भी पात्र नहीं है। लिख लेना ये पॉइंट। इसके साथ ही गांव में रहने वाले कुछ किरदार हैं जो रामनेर की तरह किसी भी गांव के हो सकते हैं। इस गांव में समतावादी समाज के नाम पर लोकतंत्र का जो नाटक पहले चुनावों से चला आ रहा है वह आज भी क्या है, जारी है। समतावादी समाज के नाम पर चुनाव चले आ रहे हैं, इसे भी लिख लेना। आज़ादी के बाद जो कुछ बदलाव इस गांव में हुए उनमें स्कूल, डाकखाना खुलने के अलावा दस गुना लगान जमा करवा कर किसानों का स्वयं ज़मीन मालिक बन जाना है। क्या हुआ कि आज़ादी के बाद में कुछ बदलाव हुए जिनमें स्कूल भी खुले, डाकखाने भी खुले और दस गुना लगान जमा करा करके किसान जो है वो अपनी ज़मीन के स्वयं मालिक बन गए।
ठाकुर की जमींदार से, जमींदारी से कुछ की तो मुक्ति मिली और कुछ अभी भी ठाकुर ब्राह्मणों के रहमो करम पर ही थे। यानी कुछ किसानों को इससे मुक्ति मिल गई थी जमींदारों से, क्योंकि वो खुद मालिक बन गए थे, कुछ अभी तक इनके अंडर में ही काम कर रहे थे। इस तरह के बदलाव के साथ गांव में लोकतंत्र को भी आना ही था। पहली बार ग्राम पंचायत के चुनाव आए, यानी ये सब इतने बदलाव हुए आज़ादी के बाद, तो पहली बार इस गांव में चुनाव हुए थे। <coughs> सॉरी। गांव वाले समझ ही, समझे ही नहीं कि क्या करना है। इस पर मुखिया ने गांव में सभा बुलाकर सबसे राय पूछी कि किसे प्रधान <clears throat> बनाया जाए। उसके पंडित मित्र ने उसे ही प्रधान बने रहने की बात कही। यानी अब चुनाव आए, चुनाव आए तो मुखिया ने गांव में एक सभा बुलाई और सभा बुलाकर बोला कि प्रधान किसे बनाया जाए। तो उसका एक पंडित मित्र था, किसका? मुखिया का। उसने कहा कि <clears throat> वह खुद ही प्रधान बना रह जाए, जो गांव का मुखिया था वही। बदले में उसने बुढ़ापे का बहाना बनाया। अब उसने क्या बोला, मैं तो बूढ़ा हो गया। और पंडित के कहने पर ठाकुर के बेटे राम सिंह को सर्वसम्मति से प्रधान चुन लिया गया। ठीक है, बाकी चुनाव भी सर्वसम्मति से संपन्न हो गए। मुखिया ने बाद में गांव वालों को बताया कि निर्विरोध <clears throat> चुने, सॉरी, मुखिया ने बाद में गांव वालों को बताया कि निर्विरोध चुनाव के कारण गांव का नाम पंडित नेहरू तक गया है। अब देखो क्या बताता है कि भाई निर्विरोध हमारे यहाँ चुनाव हो गए तो हमारे गांव का नाम कहाँ तक चला गया, नेहरू जी तक चला गया। गांव वाले बहुत खुश हुए। रामनेर गांव में आबादी के लिहाज से ठाकुर ब्राह्मण तो बराबर थे, कुछ और दलित जातियों के भी घर थे, लेकिन चमारों की संख्या इन सब में बहुत ज़्यादा थी। लिख लेना कि सबसे ज़्यादा चमार जाति के लोग यहाँ थे। इस बात को चमार नहीं जानते थे क्योंकि उनकी हैसियत ही ऐसी नहीं थी। हालांकि इनमें से कुछ के पास ज़मीन भी थी, पैसे भी। गांव के स्कूल में राम सिंह ने कच्ची पक्की इमारत बनवा दी। अब ये कौन था? चुनाव में जो निर्विरोध जीता वही राम सिंह। और अपने गुर्गे को नियुक्ति दिलवा दी, है ना। वहीं डाक खाने का भी काम ये देखने लगा। गुर्गे का मतलब अपने ही किसी आदमी को इन्होंने लगा दिया।
माफ़ कीजिएगा, गले में थोड़ी समस्या हो रही है। इस उद्दंड गुर्गे ने पढ़ाने के बजाय बच्चों को पीटा ज़्यादा। अब देखो, पढ़, इसने क्या किया, बच्चों के साथ मारपीट की, बच्चे शिक्षा के मामले में फिसड्डी रहे। यानी कोई टीचर था ये गुर्गे, जो नाम बताया इसमें, इसको लगाया। गांव में बदलाव की पहली बयार दो ब्राह्मण भाइयों महेंद्र और बलवीर के दिल्ली जाकर काम करने की खबर से आई। अब गांव में बदलाव हुआ, इसकी पहली खबर कहाँ से मिली, लिख लेना। दो ब्राह्मण भाई थे महेंद्र और बलवीर, ये दिल्ली गए काम करने, वहाँ से पता लगा इनको कि भाई गांव अब धीरे धीरे बदल रहा है। इनका पिता स्वाभिमाना, स्वाभिमानी था, मुखिया से दबता नहीं था। नाराज मुखिया ने उसे ज़मीन से बेदखल कर जबरन अपना कब्जा जमा लिया। पुलिस भी कुछ न कर सकी। आखिरकार एक दिन गांव के पास नहर किनारे उसकी लाश मिली। किसकी? पिता। यानी कि गांव में जो ये दोनों भाई गए थे तो इनका जो पिता था वो मुखिया से नहीं दबता था। उसके बाद जबरन इसकी ज़मीन ले ली गई और इसकी लाश नहर किनारे मिली, क्योंकि पुलिस के पास गया होगा, कुछ किया नहीं पुलिस ने। <clears throat> उसके अनाथ बच्चों को मामा दिल्ली ले गया, कुछ पढ़ाया, सरकारी ऑफिस में चपड़ासी लगवा दिया। यानी ये जो दोनों थे ना, महेंद्र बलवीर, दिल्ली गए। क्यों गए? क्योंकि पिता मर चुके थे, अब ये अनाथ हो गए तो मामा दिल्ली ले गया, थोड़ा बहुत पढ़ाया, उसके बाद इनको ऑफिस में चपड़ासी की नौकरी दिलवा दी। तो फिर गांव में क्या हुआ, इसी को लोग समझने लगे कि बदलाव हुआ और वो काम पे जाने लगे। दोनों कभी कभार गांव आकर घर की मरम्मत करवा जाते। इनके मन में भी मुखिया के विरुद्ध गहरा आक्रोश था। दोनों भाई जान गए थे कि निर्विरोध चुनाव मुखिया की रणनीति का हिस्सा थे। यानी निर्विरोध चुनाव जो हुआ ये मुखिया की रणनीति का ही हिस्सा था, ये बात दोनों भाइयों को पता थी। दिल्ली में रहने के कारण वे जानते थे कि अगर चमारों को संगठित कर दिया जाए तो मुखिया के आतंक से गांव को मुक्ति मिल सकती है। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा संख्या किसकी थी? चमार जाति की। इन्होंने दिल्ली में ही तय कर लिया था कि अगले चुनाव में वे थोड़े बहुत पढ़े लिखे, समझदार और आर्थिक रूप से किंचित समर्थ फगना को चुनाव लड़ाएंगे। किसको लड़ाएंगे? फगना को। चुनाव घोषित होते ही वे गांव आ गए। फगना से चर्चा की। फगना को उनकी बातों में दम लगा। कोई एक व्यक्तित्व की बात कर रहे हैं या फगना, लिख लेना आप ये। और फिर सारे चमार एक हो गए, यानी ये फगना उन्हीं चमार जाति में से एक था।
मुखिया और सवर्णों को जब पता चला तो उन्हें बलवीर महेंद्र पर बहुत ही गुस्सा आया। उन्हें हर तरह से समझाने की कोशिश हुई, लोभ लालच दिया, डराया धमकाया, लेकिन वे अड़े रहे। मुखिया ने चमारों को बुलाकर समझाया तो जो ठाकुर की दया पर निर्भर थे वे तो पसर गए और जाति के मामले में करते भी क्या। ठाकुर ने कहा कि चुपचाप साथ देना, नहीं तो फिर देख लेना। इस तरह चमारों में अदृश्य क्या पड़ गई, फूट पड़ गई। चुनाव का नतीजा वही निकला जिसकी आशंका थी। चमारों की फूट से राम सिंह ने फगना को भारी मतों से पराजित कर दिया। बलवीर और महेंद्र को मुखिया ने बुलाकर खूब लानत मलामत की, यानी बलवीर और महेंद्र को बुलाया गया और उन्होंने खूब उनकी मरम्मत करी। दोनों ने कहा कि आखिरी आखिरी चुनाव थोड़े ही है। मुखिया ने कहा, तुम्हारे लिए तो आखिरी ही समझो। दोनों भाई पराजय से टूटे फगना के पास गए, हिम्मत बंधाई। दोनों ने कहा कि अपने लोगों को संगठित करने में लगे रहो, अगले चुनाव में सबको हम दिखा देंगे। उसी रात कुछ लोगों ने महेंद्र बलवीर को बुरी तरह पीट डाला और सुबह फगना और कुछ लोग दोनों को मरहम पट्टी के लिए कस्बे ले गए। थाने गए तो पुलिस ने डांट कर भगा दिया। दोनों भाई वहीं से दिल्ली चले गए। गांव में जातिवादी माहौल घना हो गया। विधान के अनुसार पंचायत के चुनाव तीन साल में एक बार होने थे। देखो वैसे तो पाँच साल में होते हैं, लेकिन अब इस कहानी के अनुसार आपको लिख लेना है कि यहाँ पर इस गांव में जो चुनाव है वो कितने साल में होने थे? तीन साल में एक बार। लेकिन सूखा और बाढ़ जैसे बहानों से चुनाव टलते रहे और सात साल तक राम सिंह ही प्रधानी करता रहा। लिख लेना कितने साल तक इसने प्रधानी करी, राम सिंह ने सात साल तक। गांव में जातिवादी वैमनस्य बढ़ने लगा, लेकिन फगना के कारण चमारों में आई चेतना से वे ठाकुर ब्राह्मण गठजोड़ का डटकर मुकाबला करने लगे। राम सिंह इस बीच पंचायत के पैसों से खुद का विकास और तेजी से करता रहा, यानी जो पैसे पंचायत में आ रहे थे खुद के उसमें लगा रहा था। मुखिया की मौत के बाद वह और निरंकुश हो गया। फिर चुनाव की घोषणा हुई तो चमार बहुत खुश हुए। फगना महेंद्र बलवीर के पास दिल्ली गया। इस बार वे आने के लिए राजी नहीं थे। अब क्या हुआ, मुखिया की मौत हो गई, अब वह निरंकुश हो गया। अब चुनाव की घोषणा हुई तो चमार जाति तो खुश थी और फगना इनके पास गया, इन दोनों भाइयों के पास, लेकिन दोनों भाई राजी नहीं हुए। लेकिन फगना के कहने पर चुनाव से एक सप्ताह पहले गांव आने के लिए मान गए। लिख लेना कि दोनों भाई चुनाव के कितने सप्ताह पहले गांव आने के लिए माने थे? एक सप्ताह। दोनों गांव आए तो देखा चमारों में ज़बरदस्त जोश था, लेकिन राम सिंह भी कम नहीं था। उसने शुरू से ही इनकी राह में कांटे बिछाना प्रारंभ कर दिया था। पहले तो इन्हें वोटर लिस्ट नहीं मिली। जब मिली तो देखा कि उसमें दोनों भाइयों के साथ चमारों के उन लोगों के भी नाम नहीं है जो बाहर रहते हैं, जबकि ब्राह्मण ठाकुरों में सबके नाम थे। इसके बावजूद चमारों के वोट अब भी बाकी सबसे ज़्यादा थे। यानी जीत का गणित चमारों के पक्ष में था और वे आश्वस्त थे। चुनाव से पहले पोलिंग पार्टी आई, जिसका चुनाव अधिकारी संयोग से कौन था? ठाकुर। लिख लेना इसको। राम सिंह ने उसे रात को दावत पर बुलाया, दारू पिलाई तो जाति के नाम पर और रिश्वत में मिले रुपयों के कारण अधिकारी ने राम सिंह को हर हाल में जीतने की क्या बताई रणनीति। सुबह पोलिंग के वक्त जब शुरू में मतदाता नहीं पहुँचे तो अधिकारी दोनों के एजेंटों को चाय पिलाने लगा। एक घंटे बाद वे लोग लौटे तो वोटर आने लगे। चमारों की औरतें आई तो पता चला उनके वोट तो पहले ही दिए जा चुके। खूब हंगामा हुआ। साफ था कि राम सिंह ने एक घंटे में उतने वोट डलवा दिए जिससे वो जीत सके, और हुआ भी यही कि वो करीब सौ वोटों से जीत गया। फगना ने लोगों की सलाह पर अदालत में चुनाव के खिलाफ क्या है रिट लगाई और अगले चुनाव तक मुकदमा चलता रहा। राम सिंह के धांधली से प्रधान बन जाने से गांव में सवर्ण दलित संघर्ष और गहरा गया। फगना ने केंद्र तक के दलित नेताओं तक पहुंच बना ली तो राम सिंह ने सवर्ण नेताओं से, यानी दोनों जो है वो अब अपनी अपनी जाति के लोगों से मिलने लगे थे। आगे देखते हैं, दोनों अपने नेताओं को गांव में लाकर सभाएं कराने लगे। अब राम सिंह सवर्णों को लाने लगा और इधर ये चमार जाति के लोगों को लाने लगा, ठीक है ना। और गांव में अलग किस्म की जातीय जातीय राजनीति का उभार हुआ। अब जब दो अलग अलग वर्ग आए तो फिर जातीय राजनीति का क्या हुआ, यहाँ पर निकल कर आई, दोनों अलग अलग, एक सवर्ण हो गई और एक दलित हो गई। दोनों तरफ गुंडों की तादाद बढ़ गई। अब यहाँ हुआ क्या कि दोनों की तरफ जो है वो गुंडों की तादाद बढ़ गई, अपना अपना उसके लिए बताने के लिए कि भाई हम किसी से कम नहीं हैं। आए दिन संघर्ष होने लगे। राम सिंह पंचायत के पैसों से कागजों में गांव का विकास करता रहा। वो सिर्फ कागज में ही कर रहा था, रियल में कुछ नहीं कर रहा था। खुद भी माल हड़पता हड़पता रहा। फिर चुनाव आए तो राम सिंह को लगा अब चुनाव जीतना आसान नहीं है, तो उसने नई रणनीतियों पर सोचना शुरू कर दिया। ब्राह्मण ठाकुरों की मीटिंग बुलाकर पूछा कि क्या करना है। खुद चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया और कहा कि इस बार सब मिलकर तय करें। अब होशियार है वो। उसने अपने विश्वस्त चमार लच्छी राम का नाम चला दिया। चमार पहले तो खुश हुए, फिर निराश कि इससे तो राम सिंह की सत्ता चलती रहेगी। उनके दो गुट बन गए। अब देखो कितना होशियार है वो।
राम सिंह के सिखाने से लच्छी राम का जोश तो दुगना हो गया। वह अपने जाति भाइयों के कहने पर भी मैदान से नहीं हटा। पर्चा दाखिल कराने वाले दिन राम सिंह ने चुपके से अपने बेटे नाहर सिंह का भी फॉर्म भरवा दिया। देख लीजिए। आखिर में नाम वापस लेने के बाद तीन उम्मीदवार ही रह गए थे, नाहर सिंह, लच्छी राम और इतवारी चमार, यानी दो दलित और एक सवर्ण। चुनाव का नतीजा तय था क्योंकि राम सिंह ने खेल ही ऐसा खेला। चमारों के वोट बट गए और नाहर सिंह अपने दादा पिता की परंपरा आगे बढ़ाता हुआ क्या बन गया? प्रधान। यही होता है सदियों से। आज़ादी से पहले उसका दादा गांव का मुखिया था, अब तीसरी पीढ़ी में वह था। यह सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ ना, जब तक इस नाटक का पटाक्षेप नहीं होगा समाज नहीं बदलेगा। पटाक्षेप का मतलब जब तक इन सब चीज़ों पर पर्दा नहीं गिरेगा, ये सब चीज़ें बंद नहीं होगी, तब तक क्या होगा, ये सब चलता ही रहेगा। ठीक है, अब देखिए कहानी का अंश क्या है जो हम एक सारांश में कह सकते हैं। इसमें पहले बताया गया कि यह एक गांव की कहानी है, कोई भी पात्र नहीं है, पर जो लोग इस कहानी में विद्यमान हैं उन्हें इसी गांव का कैसे कहें। वैसे वे लोग इस गांव के हिस्से भर हैं। रामनेर गांव की यह कहानी एक अनवरत चलने वाला नाटक है, पर यह नाटक नहीं है, कहानी है। इस नाटक की शुरुआत भारत को आज़ादी मिलने के बाद शुरू हुई और नाटक बराबर चलता रहा बिना किसी पटाक्षेप के। पर यह भी तो अंतिम चुनाव नहीं था और रामनेर रामनेर में समतावादी समाज की स्थापना का सिलसिला जारी था। सिलसिला तो जारी रहना चाहिए। आज़ादी से पहले केसरी सिंह रामनेर का मुखिया था, यहाँ पर लिख लेना आप ये नाम। और आज़ादी के बाद उसका पुत्र राम सिंह तीन बार रामनेर गांव का प्रधान चुना गया। ये आपको पूरा का पूरा लिख लेना है। एक तो केसरी सिंह रामनेर का मुखिया, आज़ादी के बाद इसका बेटा था राम सिंह, ये तीन बार रहा था, और राम सिंह का बेटा नाहर सिंह बाद में प्रधान पद पर जीता था। सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ और नाटक का पटाक्षेप पटाक्षेप जब तक नहीं होगा तब तक कुछ नहीं होगा। इस नाटक का पटाक्षेप नहीं होगा तभी तो ये समाज बदलेगा, यानी कि इस नाटक का पटाक्षेप नहीं होगा तभी तो ये समाज बदलेगा। अब पर्दा गिरना, पटाक्षेप का वैसे मतलब होता है पर्दा गिरना, यानी इस नाटक का पटाक्षेप नहीं होगा और समाज नहीं बदलेगा, दोनों ही चीज़ें हैं। ये है आपकी पटाक्षेप नहीं होगा कहानी सेकंड ग्रेड के नए पाठ्यक्रम में। कहानी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, और साथ के साथ आपको जो जो पॉइंट्स बताए हैं उनको लिख लीजिए। और अगले भाग में हम किसी नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। हरे कृष्णा, राधे राधे।